Shubh skeleton literally दो महीने से भी कम में दो लाख सब्सक्राइबर्स पूरे करने वाला है। पर तुमने एक कहावत तो सुनी होगी, जो चीज जितनी तेजी से ऊपर जाती है वो नीचे भी उसी स्पीड से आती है। ऑल्दो लाइफ इससे कई ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, it somewhere or the other does make sense. ऐसे में सवाल है कि स्केलेटन की ग्रोथ तो काफी तेजी से हुई है, बट उसे कंटेंट को लेकर फ्यूचर में क्या दिक्कत आ सकती है? And really is Shubh skeleton in big trouble? We'll find out. But उससे पहले मेरी एक बात ध्यान से सुनो, this video is just my opinion, जो कि सही भी हो सकते हैं एंड गलत भी। एंड शुभ पर मैं ऑलरेडी एक फुल वीडियो बना चुका हूं जिसमें केवल उसके सक्सेस फैक्टर्स की बात हुई थी एंड इसमें प्रॉब्लम्स की होने वाली है। तो कहानी शुरू होती है जब shubh skeleton स्टार्टेड बूमिंग। जैसे कि मैंने इस वीडियो में बताया था, one big reason he grew so fast was कि उसके चैनल पर अनपॉलिश्ड चीजें जैसे कि उसका फेस या वॉइस नहीं है। But as you guessed it, यही रीजन है कि उसका channel is not that generic personality channel, it's quite unique as well as weird. ऐसे में मान लो वो कल को फेस वाले वीडियोस बनाने का सोचता है, बट लोगों ने तो shubh skeleton को उसके मीम स्टाइल कंटेंट के लिए सब्सक्राइब किया था ना। ऐसे में एकदम से फेस कैम वीडियो से बहुत प्रॉब्लम्स होने वाली है। Plus unless he is maxtern और नियॉन मैन और गॉड नोज कैरी भाई shubh skeleton निकले, उसे डे वन से फेस कैम करना मुश्किल होगा यार। अगर तुम्हें पॉइंट प्रूव करना है तो सिंपली कैमरा के सामने बैठकर चार बातें बोलकर देखना, यू will soon realise ये काम मुश्किल तो नहीं होता है, बट प्रैक्टिस लगती है भाई, खेल थोड़ी है। सो या ये दिक्कत तो काफी बड़ी होगी। बट तुम पूछ सकते हो यार Algrow इसका सॉल्यूशन नहीं है क्या? एंड भाई क्यों नहीं है, बहुत आसान सा सॉल्यूशन है, but we'll talk about it at the end of this video. अभी तुम एक और सवाल पूछ सकते हो कि भाई जब फेस कैम करने से इतनी दिक्कत हो सकती है तो फेस कैम करना ही क्यों है? इस कंटेंट से वायरल हुआ ना शुभ, वही बनाते रहेगा, दिक्कत कहाँ आ रही है? सो वन, एक टाइम के बाद ना ये कंटेंट काफी रिपीटेड सा लगने लगेगा। सेम इंटरवल्स में शुभ का रिप्लाई, लगभग सेम रिप्लाईज अनलेस वो कुछ अलग ही कर दे, and same music with same skeleton, सब सेम और रिपीटेड लगेगा। ऑल्दो ये मेरा उतना भी बड़ा कंसर्न नहीं है, बल्कि एक काफी मेजर प्रॉब्लम है जो मुझे पहले ही दिन दिखी थी जब I watch his first video. देखो एक वीडियो में अगर तुम्हें फुल वॉच टाइम चाहिए ना तो उसे ऐसा बनाओ कि ऑडियंस को कुछ करना ही ना पड़े, उल्टा उन्हें पता भी ना लगे कि वीडियो खत्म कब हो गई। शुभ के केस में इसका ऑपोजिट होता है, क्योंकि वॉइस नहीं है तो जब भी वो टेक्स्ट या रिप्लाईज आते हैं तो मैं खुद अपने आप से पढ़ने पड़ते हैं, एंड इससे तुम वीडियो को पैसिवली नहीं बल्कि थोड़ा एक्टिवली वॉच करना शुरू कर देते हो। And this my friend can be a problem. Problem है नहीं but can be a problem. ये अपने आप में एक स्ट्रेटेजी भी होती है कहीं जगह पे, पर देखना होगा कि यहाँ पे एक स्ट्रेटेजी होती है कि प्रॉब्लम होती है। खैर जो भी हो, अब सवाल आता है कि इसका सॉल्यूशन क्या है। ओके, सो एक चीज तो ये समझो, जैसे जैसे skeleton roasting का ट्रेंड कम होगा, शुभ के अराउंड हाइप भी ऑब्वियसली काफी ज्यादा कम होने वाली है। बट इसका कहीं से भी ये मतलब नहीं है कि उसके व्यूज भी बहुत ज्यादा कम हो जाएंगे, बिकॉज भाई जितना मैं अभी तक देख पाया हूँ शुभ की कम्युनिटी सही में काफी ज्यादा तगड़ी बन रही है। Just imagine thirty six thousand likes on a community post, इतने लाइक्स तो भाई मेरी चार वीडियो के टोटल करने के बाद होते हैं। But the प्रॉब्लम है ये कम्युनिटी इस चैनल के अराउंड बन रही है and is very limited to YouTube only. देखो, एक तगड़ा brand is never limited to a single platform. अगर वो ब्रांड है तो उसकी कम्युनिटी Instagram पर भी उसे फॉलो करेगी, फेसबुक पर भी उसे जानेगी एंड इवन ट्विटर पर भी होने वाली है। इवन वो लोग उसे रियल लाइफ में भी मिलने के लिए तैयार होंगे। बेसिकली मीटअप्स वगैरह ये सब तो होते ही रहते हैं ना, तो लाइक रियल लाइफ में भी वो जानते होंगे उस इंसान को। एंड अगर मैं शुभ भाई के Instagram फॉलोअर्स देखूं तो there are barely four thousand Instagram followers out of five six lakh की ऑडियंस जो कि उसके चैनल पर आती है and it's below average. So how can he actually go about transitioning from just a hyped YouTube channel to a great brand? तो इसके कई सारे आंसर्स हैं and it needs a detailed brainstorming session to get the actual answer out. But फिर भी मैं तुम्हें शॉर्ट में कुछ इनसाइट्स बताता हूं। अभी चैनल पर बढ़िया हाइप चल रही है, लोग भी हाइप्ड अप हैं, उन्हें नहीं पता कि आगे क्या होने वाला है and they are expecting surprises. तो अगर शुभ ऐसे में फेस कैम शुरू कर देता है, काफी हाई चांसेस है ऑडियंस उस चीज को बड़े आराम से एक्सेप्ट कर लेगी। बट यहाँ एक बड़ा सा ट्विस्ट है। जब shubh skeleton पर ये फेस रिवील वाली वीडियो आई थी ना, I watched it and honestly बता रहा हूँ, I was shocked कि यार पहली फेस कैम वीडियो वो भी इतनी बढ़िया, ग्रेट एडिटिंग, मस्त confidence, great script and like things were perfect. तो अगर ऐसे वीडियोस आने लग जाए ना, व्यूज कम नहीं होंगे, उल्टा शायद और ज्यादा बढ़ जाएंगे। But this all depends on कि ये फेसलेस टू फेस कैम या एटलीस्ट वॉइस ऐड करने वाला ट्रांजिशन कितना स्मूथ होता है। Focus on the word smooth. अब अगेन यहाँ तो मैक्सटर्न भाई थे, एक्सपीरियंस है, वीडियो बढ़िया बनेगी ही। बट ऑनेस्टली ये देखना काफी मजेदार होगा कि शुभ कितना एक्सपीरियंस्ड है और अगर नहीं है तो क्या प्रैक्टिस करके अपनी first ever face cam video को तगड़ा बना पाता है, ये तो समय ही बताएगा। बट तब तक तुम कमेंट करके बताओ क्या शुभ ऐसा कर पाएगा या नहीं। बाकी शुभ के सक्सेस फैक्टर्स देखने हैं तो लेफ्ट वाली वीडियो पर क्लिक कर लो। बाकी।